Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम बनाएंगे butter chicken semiya recipe. बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बहुत ही मज़े की बनी थी। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। बड़ों को क्या बच्चों को भी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। फिर किस बात की देरी फ्रेंड, चलो ये रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए फर्स्ट हम एक कढ़ाई ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। कढ़ाई गर्म होने के बाद दो टीस्पून जितना ऑयल ऐड कर लेंगे। ऑयल बहुत ही ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा ही डालना है ये semiya फ्राई करने के लिए। semiya ऐड कर लेंगे। ये तीन कप semiya है। ये सेमियों को मीडियम टू लो फ्लेम पे रख के चलाते हुए गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है। इस बात की ध्यान रख लीजिए, गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो फ्लेम पे ही रखना है, नहीं तो semiya जल जाएंगे और लगातार चलाते ही रहना है। देखो ये गोल्डन कलर में आ गई ही। अभी सेमियों को एक प्लेट में निकाल लेंगे। मैं यही कढ़ाई यूज़ करूँगी, आप चाहे तो दूसरी कढ़ाई ले सकते हैं। अब साइड में रख देंगे सेमियों को। अब अगला प्रोसेस देखेंगे। अभी कढ़ाई में butter ऐड कर लेंगे। दो टेबलस्पून जितना butter है, ये butter को अच्छे सा मेल्ट होने देंगे। आपके पास butter नहीं होगा तो घी से भी ये रेसिपी बना सकते हैं। हेल्थ प्रॉब्लम होगा तो butter के बदले में आप ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अभी butter अच्छा सा मेल्ट हो गया है तो इसमें ऐड कर देंगे chicken. ये 250 ग्राम chicken है, boneless chicken है। chicken के पीसेस बहुत ही छोटे छोटे पीसेस बना लेना है। chicken को अच्छा सा धो के छन्नी में डाल के एक्स्ट्रा वाटर निकाल दीजिए। आप चाहे तो यहाँ पे chicken का कीमा को भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी रेसिपी बन जाएगी। chicken के पीसेस छोटे ही रहना है, इस बात की ध्यान रख लीजिए, और boneless chicken ही रहना है। ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक और हल्दी पाउडर, बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड करके अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर ही डाली थी, आप चाहे तो रेड फूड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। आपको रेसिपी कलरफुल चाहे तो chicken कलरफुल से रहता है, रेड फूड कलर ऐड कर लेंगे तो मैं तो नहीं डाली थी। अभी देखो chicken से पानी निकला हुआ है। अब ढक देंगे, ढक के दो मिनट के लिए पका देंगे chicken को। दो मिनट के बाद चेक करके देखेंगे, बीच में एक बार चलाते रहना है, नहीं तो नीचे से जल जाएगा। दो मिनट हो गई ही। अभी देखो एक बार chicken को मिक्स कर लेंगे। इस chicken में सारा पानी ऑब्जर्व हो गया है। दोबारा से chicken से निकला हुआ पानी इसी तरह ऑब्जर्व होना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी chicken पकने के लिए, क्योंकि chicken नहीं पका हुआ है इसलिए हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा नहीं डाल लीजिए, जल्दी ही पक जाएगा chicken. chicken के पीसेस भी छोटे रहने से टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा। एक बार मिक्स करके दोबारा से ढक के chicken अच्छा सा पकने तक पकाएंगे। बस ये chicken पकने में छः से सात मिनट का टाइम लग जाएगा, ज़्यादा नहीं। अभी देखो chicken अच्छा सा पक गया है। आपका chicken नहीं पका हो तो और थोड़ी देर chicken को पकने तक पका लीजिए। chicken का इसी तरह हल्का सा कलर भी चेंज होना है।
हल्का सा chicken एक क्रिस्पी भी हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब ऐड कर देंगे थोड़ी सी कटी हुई प्याज। ये प्याज बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं। डालने से टेस्ट अच्छा लगेगा। कुछ बच्चों को प्याज नहीं पसंद होगा तो आप अवॉइड कर सकते हैं। अब थोड़ी सी काली मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। तीखे के हिसाब से काली मिर्ची भी थोड़ा कम ज़्यादा करके एडजस्ट कर सकते हैं। प्याज डालने के बाद एक से डेढ़ मिनट के लिए चलाते हुए भून लेंगे। प्याज की कच्ची स्मेल जाने तक ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा।
अब प्याज नहीं डालना चाहे तो का, सिर्फ काली मिर्ची पाउडर डाल के एक मिनट के लिए फ्राई करके chicken को प्लेट में निकाल लीजिए। प्याज भूनने के बाद हम प्लेट में निकाल लेंगे प्याज में कच्ची स्मेल जाने तक। अभी देखो का हल्का सा प्याज कलर भी चेंज हो गया है। ये प्लेट में निकाल देती हूँ ये chicken को मैं। नेक्स्ट प्रोसेस में भी मैं यही पैन को यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो दूसरा पैन भी यूज़ कर सकते हैं, क्लीन करके यूज़ कर लीजिए। अभी पैन में ऐड कर देंगे ऑयल। दो टेबलस्पून जितना ऑयल ऐड कर लेंगे। ऑयल ज़्यादा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम फ्राई करने के टाइम भी ऑयल डाले थे और chicken में butter से ही फ्राई करे थे। अब ये ऑयल गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म होने के बाद एक बड़ी कटी हुई प्याज ऐड कर लेंगे। प्याज को बारीक बारीक कट करके डाल लीजिए। अब चलाते हुए प्याज गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। अभी प्याज गोल्डन ब्राउन कलर में आ गई है। बस इतना ही, ज़्यादा नहीं फ्राई करना है। अब ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन पेस्ट भी फ्राई करना है एक से डेढ़ मिनट के लिए, एक हल्का सा कलर चेंज होने तक अदरक लहसुन पेस्ट भी अभी फ्राई हो गया है। अदरक लहसुन पेस्ट भी नेक्स्ट ऐड कर देंगे कटे हुए टमाटर, दो मीडियम साइज कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं टमाटर को छोटे छोटे पीसेस कट करके डाली थी। आप चाहे तो टमाटर को ग्राइंड करके प्यूरी बना के भी डाल सकते हैं। अभी एक मिनट के लिए भून देंगे। भूनने के बाद थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। ऐड करके टमाटर अच्छा सा पकने तक ढक के पकाएंगे। ये रेसिपी को मैं फ़र्स्ट टाइम बनाई थी फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े की बनी थी, तो आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए रेसिपी को। अब ढक देती हूँ, ये टमाटर अच्छे से पकने तक पकाएंगे। मेरे चैनल पर आप नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे छोटा सा क्लिप मिस हो गया था, वीडियो नया ऑन करी थी मैं रेसिपी बनाने के टाइम, इसलिए मैं बता देती हूँ कैसा बनाना है। टमाटर पकने के बाद हम इसमें एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करके फ्राई करना है एक मिनट के लिए। फ्राई करने के बाद इसमें पानी ऐड करना है।
यही कप से मैं तीन कप semiya ले ली थी। जिस कप से हम semiya लेते हैं उसी कप से अब पानी ऐड करना है। एक कप सेमियों को एक कप परफेक्ट रहेगा। मैं यहाँ पे तीन कप semiya ले ली थी तो तीन कप पानी थोड़ा सा ज़्यादा डाली थी। तीन कप परफेक्ट रहेगा। semiya थोड़ा सा नरम होने के लिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दी थी। आप नहीं डाल लेंगे तो भी परफेक्ट बनेंगे। अब स्वाद अनुसार नमक ऐड करना है। नमक भी डालती थी फ्रेंड्स, क्लिप मिस हो गया सॉरी। नमक ऐड करने के बाद एक बार मिक्स करके चख के देख लीजिए। आपको नमक कम लगेगा तो और थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिए। अब ढक के पानी को अच्छा सा गर्म होने देंगे। पानी गर्म होने के बाद अगला प्रोसेस देखेंगे। अभी देखो पानी गर्म हो गया है। अभी पानी गर्म होने के बाद एक बार मिक्स कर देंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता। धनिया पत्ता ऐड करने के बाद एक बार मिक्स कर लीजिए। और चाहे तो यहाँ पे पुदीने का भी यूज़ कर सकते हैं, मैं तो नहीं डाली थी। एक बार मिक्स कर देंगे। अभी पानी अच्छा सा उबलने लगा है। अब ऐड कर देंगे फ्राई करके रखे हुए semiya. कभी भी पानी अच्छा सा गर्म होने के बाद ही semiya को ऐड करना है। ठंडे पानी में हम semiya डाल देंगे तो semiya से स्टार्च निकल के semiya सब नरम हो जाएंगे और चिपक जाएंगे, इसलिए इस बात की ध्यान रख लीजिए। पानी अच्छा सा गर्म होने के बाद ही सेमियों को ऐड करना है। अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब ढक के सेमियों को पकाएंगे। बीच बीच में ढक्कन निकाल के एक बार मिक्स कर देंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस दो तीन मिनट में पक जाएंगे semiya. अब ढक देती हूँ मैं। ढक के एक मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। दोबारा से एक मिनट के बाद ढक्कन निकाल के दोबारा से मिक्स करना है। अभी देखो थोड़ा सा पानी कम हो गया है। एक बार ऊपर नीचे कर देंगे सारा सेमियों को। और पानी है और थोड़ी देर ढक के हम सेमियों को पकाएंगे। सारा पानी ऑब्जर्व हो जाना है। semiya अच्छा सा पक जाएंगे तब मैं ढक देती हूँ। अब एक मिनट के बाद ढक्कन निकाल के दोबारा से मिक्स कर देंगे। देखो ऑलमोस्ट इसमें पानी पूरा ऑब्जर्व हो गया है और एक आधा मिनट के लिए पकाएंगे। अब देख सकते हैं ऑलमोस्ट पूरा पानी ऑब्जर्व हो गया है। अब लास्ट में हम ऐड कर देंगे फ्राई करके पका के रखे हुए chicken को ऐड कर देंगे। थोड़ा सा बचा के रख देती हूँ मैं गार्निश के लिए। chicken की क्वांटिटी आप चाहे तो और बढ़ा के भी डाल सकते हैं। boneless chicken से पकाने से रेसिपी बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। अभी ढक देंगे। ढक के एक मिनट के लिए सेमियों को दम कर देंगे। लो फ्लेम पे रख देना है। अब एक मिनट के बाद गैस को ऑफ कर देंगे। ढक्कन को बिल्कुल नहीं निकालना है, एक मिनट के बाद निकालेंगे। अब एक मिनट हो गया था। अब ढक्कन निकाल के चेक करके देखेंगे। देखो semiya परफेक्ट से बन गई हैं और खिले खिले बने हुए ही।
सेमियों को डिश आउट कर लेंगे। बनके तैयार हो गई ही मज़ेदार butter chicken semiya. आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े के बने थे। ज़रूर ट्राई करके आपको कैसे लगी कि रेसिपी मुझे कमेंट करके बता दीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.